हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका nishu's zaika and vlog में। और आज हम बनाने वाले हैं यमी pua ki recipe, क्योंकि होली आने वाली है तो चलो ट्राई करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक बड़ा सा बर्तन और बहुत ही सिंपल और आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फिर हम यहाँ पे डालेंगे एक कप सूजी, यहाँ पे आप देख सकते हो, और जितना हमने सूजी लिया है उसका डबल मैदा इसमें ऐड कर देंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक कप चीनी। और अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप आधा कप और चीनी ऐड कर सकते हो। तो एक कप सूजी, दो कप मैदा और एक कप चीनी हमने डाला है। और फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी और इसको हम अपने हाथों से अच्छे से दो से तीन मिनट तक के लिए मिलाएंगे मसल कर, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसको आ, इसका घोल तैयार करेंगे, यानी कि बैटर तैयार करेंगे pua का। तो यहाँ पे दूध हमने लिया है, पहले थोड़ा सा दूध लेकर और फिर हम इसमें डालेंगे, जिससे कि कोई लम्स ना बने, कोई गुठलियाँ ना बने। और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए। और यहाँ पे हम डाल देंगे तीन से चार इलायची को इस तरह से कूटकर। यहाँ पे आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो जो आपको पसंद हो। तो इसको हम मिक्स करते जाएंगे, धीरे धीरे आपको डालना है जिससे कि गुठलियाँ ना पड़े और अच्छे से हमारा घोल तैयार हो जाए। तो अगर आप इस तरीके से pua बनाओगे तो आपका pua बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे अंदर से और फूला हुआ बनेगा, बहुत ही यमी बनेगा। तो ये देखिए, इसको इसी तरह से आपको चलाते हुए मिलाना है। एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालें और धीरे-धीरे इसको मिलाएं। यहाँ पे आप इसको पानी के साथ भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक लीटर उबला हुआ ठंडा किया हुआ दूध और इसको हम इसी तरह से डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा बैटर रेडी है और इसको अब हम ढककर कम से कम दो घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि ये अच्छे से फूल जाए। और दो घंटे बाद यहाँ पे चलो हम गैस ऑन करते हैं और उस पर चढ़ाएंगे पैन और उसमें हम डालेंगे आधा लीटर ऑयल। और ऑयल को आपको मीडियम फ्लेम पे गरम कर लेना है। तो दो घंटे के बाद आप देख सकते हो इस तरह का हमारा घोल रेडी है। थोड़ा सा और हम इसको पतला कर लेंगे। अगर आपको पतला pua चाहिए तो आप इसको पतला बैटर इसका तैयार करें और अगर आपको थोड़ा सा फुला हुआ चाहिए तो आप इसी तरह का रखें कंसिस्टेंसी।
और ये बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। तो यहाँ पे तेल हमारा मीडियम फ्लेम पे गरम हो गया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से पुआ का घोल। और ये आपका जितना देर घोल तीन से चार घंटे, पाँच घंटे जितना देर फूलेगा उतना ही सॉफ्ट पुआ आपका बनकर रेडी होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक दो पुआ आपका शुरू में चिपकेगा आपके पैन में, उसके बाद सारा नॉर्मल हो जाएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुआ हमारा फूलने लगा है। तो अब हम इस पर इस तरह से ऑयल डालते जाएँगे और इसको हम पैन से अलग करेंगे। जो अब चिपका हुआ है आप देख सकते हो। तो इस तरह से एक दो पुआ शुरू में इसी तरह से चिपकता है और फिर ठीक हो जाता है, बहुत ही अच्छा बनने लगता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और गैस का फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है और इसको आपको पकाते रहना है जब तक कि ये इस तरह से ब्राउन ना हो जाए, कुक ना हो जाए अच्छे से। सो इसी तरह से हम सभी पुआ को छान कर तैयार कर लेंगे और ये बहुत ही यम बनकर रेडी होता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको थोड़ा सा पतला पुआ चाहिए, अच्छा लगता है, तो आप बैटर को थोड़ा सा और पतला कर दे, इससे आपका पुआ बहुत ही पतला पतला बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा एक पुआ तैयार हो गया है। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं और आपको हम दूसरा पुआ छान कर भी दिखाते हैं। तो उसी गरम तेल में हम पुआ का घोल ऐड कर देंगे और इसको हम कुक होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये धीरे धीरे खुद फूलने लगता है और कुक होने लगता है। फिर इसके ऊपर आप इस तरह से तेल डालते जाएं जिससे कि ये अच्छे से कुक हो पाए और ये खुद आपका पैन छोड़ देगा। पहला पुआ जैसे चिपक रहा था उसके बाद अब नहीं चिपकेगा। और इस तरह से हम दो से तीन मिनट में एक पुआ हमारा कुक हो जाता है। तो आप देख सकते हो। सो इसी तरह से हम सभी पुआ को छानकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। और ये देखिए हमारा दूसरा पुआ भी बनकर रेडी हो गया है। और इसी तरह से हम सभी पुआ को छानकर रख लेंगे। तो इस होली आप इस तरह से एक बार पुआ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होप कि आपको पसंद आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट फुला फुला पुआ हमारा रेडी है। सो कैसा लगा ये रेसिपी नीचे कमेंट कीजिएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much for watching. Bye.